नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये वीडियो SSC MTS 2021-22 के जो एस्पिरेंट हैं, जिनको पीईटी और पीएसटी एग्जाम के रिगार्डिंग डाउट आ रहा है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे। सबसे पहले तो mail आपका कब तक आएगा, कब तक, चूंकि स्टूडेंट परेशान है कि कैसे उन्हें पता चलेगा कि उनका एग्जाम कब है, तो उसके लिए मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि mail आएगा इसके रिगार्डिंग। तो आपको मैं डेमो के लिए दिखाने वाला भी हूँ कि किस तरीके से mail आएगा, उसके अलावा किस तरीके से आपका mail शो होगा, exam से कितने दिन पहले आपके पास mail आएगा। उसके अलावा आपके दिमाग में ये भी डाउट आ रहा है, जो आप कंप्लीटली शेड्यूल देख पा रहे हैं हर एक रीजन का, तो वो फॉर्म आप कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। उसके अलावा फिजिकल में आपको क्या-क्या लेके जाना है उसके बारे में भी इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिए, एक से दो मिनट के अंदर मैं सारी बात अपनी कंप्लीट करने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूं कि mail जो है वो आपका किस तरीके से आएगा। देखिए इस तरीके से आपका mail आएगा। ये उन एस्पिरेंट का एनआर रीजन का है, राजस्थान वालों का, जिनका जयपुर सेंटर पे आपका लगा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका कुछ mail आएगा। और जो आपको ये डाउट आ रहा है कि जो कंप्लीटली शेड्यूल निकलता है, जहाँ पे रोल नंबर, कैंडिडेट का नाम और उनका किस टाइम पे है आपका फिजिकल, वो जो फॉर्म है वो आपका जो लिंक है वो पीडीएफ है, वो इसी जो mail है उसमें अटैच होगा, आप उसको डाउनलोड कर पाएंगे। उसके अलावा जो admit card होगा, जब आपका एग्जाम होगा उससे चार से पाँच दिन पहले आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो admit card भी आपको डाउनलोड करना है और वो भी आपको लेके जाना है। ये भी बताऊंगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं। अब बात कर लेते हैं कि कब तक आपका mail आपको मिलेगा, ठीक है। तो आपको आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि चौदह नवंबर से लेकर के चौबीस नवंबर तक सभी का हो जाएगा पीएसटी और पीटी एग्जाम, ठीक है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो आपके फिजिकल है वो चौदह से चौबीस तक है, ठीक है। कंप्लीट शेड्यूल जो है वो चौदह से चौबीस तारीख तक का है। तो यहाँ पे एक नवंबर को ये रिसीव हुआ। तो मान लेते हैं कि जिसको, जिसका चौदह या पंद्रह को है डीवी या ये जो पीटी पीएसटी का एग्जाम, उसको एक तारीख को mail मिला, यानी कि चौदह से पंद्रह दिन पहले आपको mail ये मिल जाएगा। यानी कि अगर आपका लास्ट डेट यानी कि चौबीस तारीख तक को भी लगा हुआ है तो ये मान के चलिए कि आठ से दस तारीख तक आप सभी को mail मिल जाएगी। आज आठ तारीख है तो ये मान, मान के चलिए कि कल या परसों तक सभी के पास mail आ जाएगी। आप लोग mail जो है वो अपनी चेक करते रहिए। जो आपने mail ssc जब फॉर्म भरा है ssc में, तो जो mail दी है, ईमेल आईडी जो दी है, उसको आप ज़रूर चेक करते रहिए, ठीक है। और मैसेज भी आ सकता है आपके पास मोबाइल पे, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ आएगा आपका PET PST for recruitment of candidate nominated by SSC for the post of Havaldar to be conducted by CGST Jaipur at SMS Stadium में दिया हुआ है कि कहाँ पे होगा और उसके रिगार्डिंग ये कंप्लीटली आपका दिया हुआ है, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि आपको क्या क्या लेके जाना है। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि सभी अभ्यर्थियों को पीटी पीएसटी के लिए पहचान हेतु अपनी मूल फोटो पहचान पत्र, मूल फोटो पहचान पत्र मैं प्रतिलिपि, यानी कि उसकी आपको फोटोकॉपी भी लेके जानी है, जो आपकी आईडी है और उसकी फोटोकॉपी भी आपको ले जानी है, जो स्वयं के द्वारा सत्यापित हो एवं ssc द्वारा जारी admit card की मूल प्रति अपने साथ अनिवार्य रूप से लेकर जाना, यानी कि आपका admit card भी यहाँ पे निकलेगा। admit card कैसे डाउनलोड करना है, जब admit card आएगा तो उसके रिगार्डिंग अपडेट हो जाएगा, जहाँ से आप सरकारी रिजल्ट वगैरह जो साइट है जहाँ से आप चेक करते हो तो वहाँ पे ये अपडेट हो जाएगा कि आप अपने जो admit card है वो डाउनलोड कर सकते हो। जैसे जिनका चौदह तारीख को है तो ये मान के चलिए कि दस तारीख तक वो अपना admit card डाउनलोड कर पाएंगे। जैसे किसी बच्चे का admit card डाउनलोड होगा मैं आपको वो भी बता दूंगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे देखो, जो अभ्यर्थी पीटी पीएसटी के निर्धारित मानकों में शिथिलता छूट प्राप्त करना चाहते हैं वो अपना सर्टिफिकेट भी लेके जाएंगे। ये सर्टिफ जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है और जो फिजिकल हैंडीकैप्ड अगर हैं तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है, ठीक है। तो ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये ले जाना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा यहाँ पे तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि सभी अभ्यर्थी उनके समक्ष दर्शाए गए निर्धारित स्थान पर निर्धारित समय से तीस मिनट पूर्व रिपोर्ट करना अनिवार्य है, यानी कि जहाँ पर भी आपका रिपोर्टिंग टाइम है उसमें तीस मिनट पहले आप पहुँच जाइए, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो तीन जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको बताए, तीन पॉइंट्स, इनमें किसी में भी आपको मिस्टेक नहीं करनी है। आपको क्या-क्या लेके जाना है, अपना admit card और फोटो भी रख लीजिए, उसके अलावा जो आईडी है और उसकी फ़ोटोकॉपी, ठीक है, और उसको सेल्फ अटेस्टेड आपको करना है। अगर आप छूट चाहते हैं, रिलैक्सेशन चाहते हैं तो कैटेगरी का सर्टिफिकेट, उसके अलावा अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो उसका सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है। रिपोर्टिंग टाइम से तीस मिनट पहले पहुंचना है। तो सभी को mail मिल जाएगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। किस तरीके से mail आएगा वो भी मैंने आपको बता दिया। और उसके अलावा सभी को mail जो है वो दस तारीख तक मिल जाएगा, तो परेशान होने की ज़रूरत आपको नहीं है। जैसे ही admit card किसी बच्चे का डाउनलोड होगा मैं उसके रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन ज़रूर दूंगा। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के थ्रू आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।